नमस्कार welcome you world affairs. मैं हूं prashant dhawan. ना पूरी दुनिया का वर्ल्ड मीडिया आज के समय सिर्फ एक ही टॉपिक पर लगातार बात कर रहा है कि अगर रशिया ने एक nuclear bomb ड्रॉप कर दिया Ukraine पर तो उसके बाद क्या होगा और रशिया किस तरीके से Ukraine पर कर सकता है न्यूक्लियर स्ट्राइक। यहाँ पर आप देख पाओगे what if Vladimir Putin use nuclear weapons in Ukraine, same topic same question हर जगह हर न्यूज पोर्टल में आपको मिलेगा। ऑलमोस्ट एज if दुनिया एंटिसिपेट कर रही है कि ये लगता तो है कि होगा, बस क्वेश्चन ये है कि जब ये होगा तो बाकी दुनिया का रिएक्शन क्या रहने वाला है। और अगर आप सोच रहे हैं कि वर्ल्ड मीडिया और दुनिया भर के जो और एक्सपर्ट्स हैं, जियोपॉलिटिक्स के एक्सपर्ट, ये इतना नेगेटिव क्यों सोच रहे हैं, हो सकता है कि रशिया ऐसा करे ही ना। देखिए बिल्कुल हम सब लोग चाहेंगे कि ऐसा ना हो, मगर प्रॉब्लम यह है कि जिस तरीके से पुतिन ने एक स्ट्रेटेजिक ब्लंडर किया है पार्शियल मोबिलाइजेशन करके, उसके बाद से रशिया ऑलमोस्ट एक्सपोज हो गया है। रशिया की बहुत बड़ी मेल पॉपुलेशन देश छोड़ के भाग रही है। अब उसके बाद प्रोबेबिलिटी दिखाई जा रही है कि रशिया मोस्ट प्रॉब्ली अपने न्यूक्लियर वेपन्स की तरफ दिखेगा और इसलिए जो बाइडन ने रिसेंटली ये भी कहा कि कोई भी वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन अगर पुतिन ने इस्तेमाल किया Ukraine में तो उससे वॉरफेयर के डायनामिक्स चेंज हो जाएंगे, रशिया बिल्कुल दुनिया में अकेला पड़ जाएगा, यूएसए हर कंट्री में प्रेशर बनाएगा कि रशिया से all together trade relations, various और टाइप के रिलेशंस तोड़ दीजिए। हालांकि जब बाइडन से यह पूछा गया कि मान लीजिए कि रशिया ने nuclear bomb गिरा दिया Ukraine में तो क्या नेटो एक्टिव हो जाएगा, तो इसके रिस्पॉन्स में इन्होंने नेगेटिव ही जवाब दिया, क्योंकि in the end Ukraine NATO का पार्ट नहीं है। यूएसए या फिर बाकी यूरोपियन कंट्रीज मिलिटरीली रशिया पे अटैक नहीं करेगी एक न्यूक्लियर स्ट्राइक के बाद। हालांकि बाइडन ने यह बात कैटेगोरिकली कह दी है कि वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन किसी भी टाइप का हो, चाहे लो यील्ड हो, टैक्टिकल न्यूक्लियर वॉरहेड हो, मतलब कि छोटा nuclear bomb हो, अगर nuclear bomb Ukraine की धरती पे गिरा तो रशिया को यूएस दंडित करेगा। मगर रशिया बाइडन की जो वार्निंग है इसको बिल्कुल इग्नोर कर रहा है। रिसेंटली फिर से रशिया के एक दिग्गज नेता दिमित्री मेदवेदेव ने यह बात कह दी है कि जो स्ट्रेटेजिक न्यूक्लियर वेपन्स हैं ये यूज किए जा सकते हैं अगर Ukraine अपनी टेरिटरी को वापस लेने की कोशिश करता है, किसी भी टेरिटरी की यहाँ पर बात की जा रही है। अब इसके आगे क्वेश्चन ये आता है कि रशिया किस टाइप के न्यूक्लियर वेपन्स यूज करेगा। ये बात देखिए हम हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के साथ कह सकते हैं कि जो न्यूक्लियर वेपन्स ऑलमोस्ट पूरे Ukraine को डिस्ट्रॉय कर दे या फिर uh, लाखों लोग मार दे, इस टाइप का न्यूक्लियर वेपन Russia Ukraine पर यूज नहीं करने वाला। रशिया मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पर छोटे टैक्टिकल न्यूक्लियर वॉरहेड को यूज करेगा। और ये खासियत है मॉडर्न डे न्यूक्लियर वेपन्स की कि इनके पास डायल अप यील्ड होता है। डायल अप यील्ड का मतलब ये है कि nuclear bomb का जो ऑपरेटर है वो स्पेसिफाई कर सकता है, वो डिसाइड कर सकता है कि मुझे कितनी ज़्यादा एक्सप्लोसिव पावर चाहिए। और इस डायल ए यील्ड को ना काफ़ी बार वेरिएबल यील्ड भी कहा जाता है। आप इसके बारे में अगर विकीपीडिया में पढ़ना चाहें तो ये इसका पेज भी है, वेरिएबल यील्ड या फिर डायल ए यील्ड। इससे आपको ये सुविधा मिलती है कि आप nuclear bomb ड्रॉप कर सकते हो एक किलोटन या फिर उससे भी कम का, या फिर 50 किलोटन का। ये माना जाता है कि एक छोटे nuclear bomb की पावर होगी। और इंटरेस्टिंगली जो एटॉमिक बॉम्ब यूएसए ने गिराया था हिरोशिमा पर वर्ल्ड वॉर टू के अंत के दौरान, उसकी पावर आप अगर देखो तो थी 15 किलोटन। तो माना जा रहा है कि रशिया अगर यूक्रेन पे कोई nuclear bomb गिराता भी है धरती पर तो ये मैक्सिमम एक किलोटन या फिर उससे भी कम पावर का हो सकता है। तो बेसिकली जिस तरीके से आप एक माइक्रोवेव यूज करते हो, लो मीडियम हाई आप चूज कर सकते हो मोड, उसी तरीके से रशिया एक कम इंटेंसिटी का nuclear bomb तैयार कर सकता है और लगातार यूक्रेन की फोर्सेस को पीछे धकेल सकता है। मगर इस प्लान में एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम यहाँ पर यह है कि अगर मान लीजिए छोटे छोटे nuclear bomb रशिया लगातार घेरता है, यूक्रेन की फोर्सेस को पीछे धकेलता है, ये ऑफ कोर्स रशिया इसलिए करेगा ताकि दुनिया में ये इमेज ना जाए कि रशिया न्यूक्लियर वेपन से जो मासूम लोग हैं उनको मार रहा है। तो अगर मान लीजिए टैक्टिकल तरीके से भी रशिया ये सब करता है तो रशिया को 20 छोटे छोटे nuclear bomb लगातार गिराने होंगे सिर्फ 32 किलोमीटर का एरिया कैप्चर करने के लिए, जो अपने आप में बहुत बड़ी गलती होगी क्योंकि आपको एरिया बहुत कम मिल रहा है, बॉम्ब्स लगातार आप बरसा रहे हो। उसके अलावा देखिए, जैसे ही एक टैक्टिकल nuclear bomb Ukraine की धरती पे गिरेगा, इमीडिएटली इंडिया चाइना भी बड़े स्केल पर आलोचना करेंगे रशिया की, तो रशिया के पास यहाँ पर जीतने को बहुत कम होगा। और हाँ, अगर वैसे आप ये जानना चाहते हैं कि अगर मान लो कि रशिया ने एक जगह nuclear bomb गिरा दिया तो वो एरिया रशिया फिर कैप्चर कैसे करेगा, तो रशिया के पास एक ऐसा डिवीजन है जो रेडियो एक्टिव एनवायरनमेंट में लड़ सकता है। आपको याद होगा ये वॉर स्टार्ट होने से पहले, ये मिलिट्री ऑपरेशन स्टार्ट होने से पहले रशिया ने बड़े स्केल पर न्यूक्लियर ड्रिल्स करी थी और आज भी आप अगर देखो तो रशियन आर्मी काफ़ी हद तक तैयार है न्यूक्लियर एनवायरनमेंट में लड़ने के लिए। तो अब क्वेश्चन यहाँ पर ये आता है, फिर रशिया करेगा क्या, क्योंकि बड़ा nuclear bomb ये गिरा नहीं सकते, उस पर प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आएगी। इवन छोटे nuclear bomb से भी इनको उतनी ज़्यादा सक्सेस मिलेगी नहीं। तो इसलिए लोग यहाँ पर कह रहे हैं, जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट्स दुनिया भर के कह रहे हैं कि रशिया यहाँ पर यूज़ करेगा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स को। ये एक बहुत ही यूनिक कॉन्सेप्ट है जिसके अंदर आप क्या करोगे कि एक nuclear bomb आप डेटोनेट कर दोगे यूक्रेन के ऊपर। यूक्रेन के ऊपर आप कह सकते हैं रफली पचास से लेकर साठ किलोमीटर के डिस्टेंस पे आप अगर एक nuclear bomb डेटोनेट कर देते हो तो उससे क्या होगा, एक वेव आएगी। इस वेव को हम कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स, और ये पल्स इतनी स्ट्रांग होगी कि यूक्रेन की जो इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड है ये बिल्कुल पिघल जाएगी। जो इनके रेडार है, टेलीकम्युनिकेशन इक्विपमेंट है, ये काम करना बंद कर देगा। हो सकता है कि इनका बहुत सारा मिलिट्री हार्डवेयर भी काम करना बंद कर दे। तो ये पावर होती है एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स की।
इसमें Ukraine की धरती पे कोई मरेगा तो नहीं, मगर रेडिएशन फैलने का थोड़ा बहुत डर रहता है। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ रशिया ही इस टाइप का न्यूक्लियर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स का अटैक कर सकता है। चाइना ने रिसेंटली इस अटैक को बहुत ज़्यादा स्टडी किया और यूएसए के अखबारों ने 2020 में ये आर्टिकल भी पब्लिश किए कि चाइना के पास फर्स्ट स्ट्राइक कैपेसिटी है यूएसए की इलेक्ट्रिसिटी ग्रिड को पिघला देने की इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स वेपन के जरिए। चाइना ने ओवर द इयर्स इतनी रिसर्च कर ली है कि ये परफेक्ट कैलकुलेशन से यूएसए के ऊपर एक Nuclear Bomb एक्सप्लोड करके यूएसए को बुरी तरीके से हैंडीकैप कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप एक क्वेश्चन पूछोगे कि ये भी टेक्निकली न्यूक्लियर स्ट्राइक ही हुआ ना? वेल, नहीं, यहाँ पे बात आती है वर्ड्स की। ऑफिशियली आप अगर देखो तो एक ईएमपी अटैक आप अगर न्यूक्लियर वेपन से करते हो तो इसको न्यूक्लियर स्ट्राइक नहीं माना जाएगा। मैं यूएसए के ऑफिशियल डॉक्यूमेंट आपको दिखाता हूं। ये आपके सामने रिपोर्ट है यूएसए के होमलैंड सिक्योरिटी की। ये रिपोर्ट तैयार करी गई थी 2021 के जनवरी महीने में और यहाँ पर लिखा हुआ है Russia EMP threat, electromagnetic pulse की यहाँ पे बात कर रहे हैं। और कैटेगोरिकली यहाँ पर यूएस ये कहता है कि पहली बात तो देखिए, रशिया इलेक्ट्रोमैग्नेटिक अटैक जो है, जिसको ये लोग हेम्प कहते हैं, हेम्प अटैक, हेम्प का मतलब ये होता है हाई एल्टीट्यूड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स, मतलब कि देश के ऊपर Nuclear Bomb आपने विस्फोट कर दिया, फिर उसके बाद पल्स नीचे आएगी, बहुत कुछ इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट धरती पर डिस्ट्रॉय कर देगी। तो रशिया काफ़ी बार ये हेम्प अटैक जो है ना, इसको ये लोग न्यूक्लियर स्ट्राइक मानते ही नहीं है। रशिया अपनी डिक्शनरी में ये कहता है कि देखो ये तो इलेक्ट्रॉनिक साइबर वॉरफेयर का पार्ट है। यहाँ पे आप देख पाएंगे ये यूएस की रिपोर्ट कह रही है, as Russia categorizes HEMP attack as information electronic and cyber warfare, Moscow already very loose restrictions for nuclear employment may not even apply for HEMP. तो इस केस में होगा क्या कि रशिया ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पल्स से Ukraine को डैमेज कर देगा, Ukraine को मैसेज भी सेंड कर देगा कि अभी आपके ऊपर ये विस्फोट हुआ है, अगला विस्फोट धरती पे हो सकता है। और उसके बाद अगर मान लीजिए यूएस और यूरोप कहते हैं कि रशिया ने Nuclear Bomb यूज कर लिए, रशिया पलट के जवाब दे सकता है कि नहीं, इसे हम Nuclear Bomb का यूज नहीं मानते। और रशिया इस इशू को लेकर चाहे यूएन सिक्योरिटी काउंसिल हो, इंडिया चाइना से बातचीत हो, हर किसी को कह सकते हैं कि आप खुद ही बताइए, क्या आप एक हेम्प अटैक को, high altitude electromagnetic pulse attack को एक न्यूक्लियर अटैक मानेंगे? और बहुत कम देश हैं जो इस इशू में यूएसए के साथ खड़े होंगे। तो ये एक बहुत ही अच्छा लूप होल है जो रशिया एक्सप्लॉइट कर सकता है यूएसए के अगेंस्ट। मगर जैसे मैंने आपको बताया, इस केस में भी ना नेटो Ukraine की हेल्प को आएगा और ना यूएस कुछ ज़्यादा बड़े एक्शन ले पाएगा रशिया के अगेंस्ट, क्योंकि ऑलरेडी ये लोग दुनिया भर के सैंक्शन लगा चुके हैं रशिया पर। तो उम्मीद करता हूं कि यहाँ पे आपको क्लैरिटी मिली होगी रशिया के ऑप्शंस के बारे में, और ये जो आर्टिकल्स पब्लिश हो रहे हैं यहाँ पर क्या बात लिखी है ये भी बहुत ही सरल भाषा में मैंने आपको बता दी।
नाउ फाइनली मैं यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। रिसेंटली बताया गया है कि भारत की ऑफिशियल एंट्री क्या होगी ऑस्कर्स 2022 के लिए, तो यहाँ पे आपको बताना है कि सही आंसर क्या है। ये आपके सामने ऑप्शंस, हिलारो, चेलो शो, आरआरआर या फिर उधम सिंह। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। सही आंसर मैं आपको दूंगा नहीं, ये हर जगह न्यूज़ में था, आपको इसका आंसर आराम से मिल जाएगा। कमेंट सेक्शन में इसका आंसर करिए, जो लोग सही आंसर देंगे उनकी कमेंट को मैं हार्ट देने की कोशिश करूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएँ कि सही आंसर क्या है। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे UPSC, SSC bank, NEET, IIT, JEE, comment section में जाओ इस वीडियो की और यहाँ पे पिन कमेंट में आपको मिलेगा ये लिंक और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं the course of your choice. For example let's say आपको परचेज करना है आईआईटी एग्जाम का कोर्स, तो सिंपली यहाँ पर क्लिक करिए आईआईटी पर और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे कोर्स ऑफ योर चॉइस। और जो प्राइसेस यहाँ पर लिखी है ना, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप देख पाओगे लिखा है कि आप 42 मंथ का जो कोर्स है ये आप परचेज कर सकते हैं सिर्फ उन्नीस सौ रुपये पर मंथ देकर। ये प्राइस पे करने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। सिंपली यहाँ पर कोड यूज़ करिए PD10 और प्राइसेस गिरना स्टार्ट हो जाएंगे। ये कोड आपको डिस्काउंट देगा upsc, एसएससी, नीट किसी भी एग्जाम के कोर्स में on Unacademy. So use the code PD10 and save your hard earned money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.